दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल Uttarakhand 360 में। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आज का टॉपिक है सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। अभी तक हमने सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट पढ़ा है, उसके बाद हमने एक अमेंडमेंट पढ़ा था सत्रह सौ इक्यासी में होता है जो। इसके बाद हम पढ़ते हैं पिट्स इंडिया एक्ट। ये एक्ट परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और इसके जो प्रावधान थे या यहाँ पे जो काम किए गए थे वो भी महत्वपूर्ण है। चलिए शुरू करते हैं पिट्स इंडिया एक्ट। सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। सबसे पहले इसके नाम पे चलते हैं। इसका नाम पिट्स क्यों रखा गया, इसका नाम रेगुलेटिंग एक्ट क्यों नहीं रखा गया या कुछ और क्यों नहीं रखा गया? तो मैं बताना चाहूँगा, इस समय ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं विलियम विलियम पिट्स। ये है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विलियम पिट्स। और आपको एक और जानकारी मैं ये बताना चाहता हूँ कि विलियम पिट्स जो थे वो अभी तक इंग्लैंड के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री है। जब ये प्रधानमंत्री बने थे तो इनकी उम्र थी 24 साल, ठीक है। तो इन्हीं के नाम पे पिट्स इंडिया एक्ट आया है। अब बात करते हैं कि इसके मुख्य प्रावधान क्या-क्या हैं, पिट्स इंडिया एक्ट में क्या-क्या हुआ था, इस पे देखते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु हैं। तो सबसे पहले जो मेन काम था इसका, आपने सत्रह सौ तिहत्तर में पढ़ा है कि कंपनी के व्यापारिक और राजनीतिक मामलों को एक पहचान मिली थी वहाँ पे। लेकिन यहाँ पे जो होता है व्यापारिक और राजनीतिक कार्य जो है वो दोनों क्या हो जाते हैं, अलग-अलग हो जाते हैं। यहाँ पे व्यापारिक मामले मतलब व्यापार संबंधी, जिसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी, और राजनीतिक मामले मतलब यहाँ पे कैसे नीति बनाएंगे, यहाँ पे राज कैसे किया जाएगा, इसके संबंध में। तो अब इन दोनों को अलग-अलग किया गया है। तो इसके लिए देखिए, जो व्यापारिक मामले थे या व्यापारिक कार्य थे वो ईस्ट इंडिया के पास रखे गए, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी को कहा गया कि आप लोग यहाँ व्यापार करने आए थे तो आप लोग यहाँ पे क्या कीजिए, जितने भी व्यापारिक कार्य हैं ये आपके अंडर में होंगे। इसके लिए आपने देखा होगा एक यहाँ पे, माफ, माफ़ी चाहूँगा, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, ये बोर्ड नहीं ये कोर्ट है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, जो कि सत्रह सौ तिहत्तर में बना था, जो अपनी रिपोर्ट देता था ब्रिटिश संसद के पास। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था जिनके पास ये रिपोर्ट जाती थी सारी। यहाँ से कंपनी ने क्या किया, राजस्व किया, इन सब बात, इन सब चीज़ों की जानकारी वहाँ तक जाती थी। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को बनाया गया था जो तो उसको अब व्यापारिक कार्यों में मतलब व्यापारिक कार्यों पे ध्यान देना था उनको, ठीक है? दूसरे काम थे जो राजनीतिक कार्य, राजनीतिक मामले जितने भी थे, उनके लिए एक नया सा बोर्ड बनाया गया, जिसे कहा गया नियंत्रण बोर्ड बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल। इसको बोला गया बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल। तो जो ये बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल था, इसमें कितने लोगों की टीम बनाई गई? ये छः लोगों की टीम थी। और इनका काम था ब्रिटिश क्राउन को रिपोर्ट करना यहाँ पे। ठीक है? अब वो किन चीज़ों पर रिपोर्ट करेगी? वो होगी आपके राजस्व संबंधित, आपके नागरिक संबंधित, नागरिक जो ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है, उसके अंतर्गत, उसके अधिकार क्षेत्र में जितने भी लोग हैं उनके बारे में जानकारी। और एक सबसे मेन चीज़ थी सैनिक, सैन्य सैन्य चीज़ों के बारे में जानकारी देती थी। अब दो चीज़ें बन गई, court of director and board of control. तो कोर्ट ऑफ़ डायरेक्टर का काम आपको बता दिया मैंने, व्यापारिक कार्य थे। जितने भी ईस्ट इंडिया कंपनी के जितने भी व्यापारिक कार्य थे उनके बारे में कौन निगरानी रखेगा या उसकी सर्वोच्च संस्था कौन थी? कोर्ट ऑफ़ डायरेक्टर थी। और जो राजनीतिक मामले थे उनकी सर्वोच्च संस्था थी board of director. Board of director जो था वो डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन को रिपोर्ट करता था। राजस्व की बता देता मैं आपको, एक राजस्व है, एक नागरिक, यानी कि जो ब्रिटिश या हम कह सकते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिक जो नागरिक हैं उनके बारे में रिपोर्ट करना। और तीसरा था सैन्य, सैन्य में जितने मामले थे उनके बारे में जानकारी देना। अब ये दोनों बोर्ड, जो कोर्ट ऑफ़ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ़ कंट्रोल दोनों लंदन में बैठते हैं, ठीक है। अगले पॉइंट पे चलते हैं। गवर्नर जनरल की परिषद में जो आपने सत्रह सौ तिहत्तर में पढ़ा है, चार लोग थे ना वहाँ पे, वहाँ पे थे चार लोग। अब कितने हो चुके हैं, उनको घटा के कर दिया गया तीन, ठीक है। अब देखते हैं कि दो महत्वपूर्ण जो कार्य है जिसलिए पिट्स इंडिया एक्ट याद रखा जाएगा। एक तो अभी हमने ऊपर पढ़े हैं जो ये दो बनाए गए थे जहाँ पे व्यापारिक और राजनीतिक मामलों को अलग अलग कर दिया गया। उसके अतिरिक्त दो महत्वपूर्ण कार्य है उनके बारे में पढ़ते हैं। पहला देखिए, भारत में कंपनी के अधीन क्षेत्र को पहली बार ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया। यानी कि कंपनी, अब ये नहीं कह, कहा जाएगा कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन है ये क्षेत्र, जैसे बंगाल, उड़ीसा, या या बिहार का जो क्षेत्र है, वो ये नहीं कह, कह सकते हैं हम कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन है। ये कहा जाएगा ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र है ये, यानी कि इस पे जो जो मेन शासक होगा वो कौन होगा? ब्रिटिश क्राउन होगा, कंपनी नहीं होगी। यहाँ पे कौन होगा? कंपनी नहीं होगी, यहाँ पे होगा ब्रिटिश क्राउन, ठीक है। और दूसरा जो महत्वपूर्ण कार्य था वो ये था कि ब्रिटिश भारत को भारत में कंपनी के कार्यों, उसके प्रशासन पर पूर्ण नियंत्रण प्रदान किया गया। अभी आपने ऊपर पढ़ा है कि एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया था, तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल रिपोर्ट किसको कर रहा है? ब्रिटिश क्राउन को रिपोर्ट कर रहा है, ठीक है। जितने भी राजनीतिक मामले हैं जो भी है उन सब की रिपोर्ट जा रही है ब्रिटिश क्राउन के पास। अब देखिए यही वो पॉइंट है, यहीं पे ये कहना चाह रहा है कि जितने भी कार्य हैं कंपनी के और प्रशासनिक जितना भी चीज़ है वो सब चीज़ों पे उनका कंट्रोल हो चुका है, ठीक है। ये दो महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो आपको पिट्स इंडिया एक्ट में सबसे पहले इसकी ईयर या इसका वर्ष याद रखना है। वन, एक और सात होता, एक सात होता आठ और आठ का आधा होता चार, तो सत्रह सौ चौरासी ये याद रखना आपको कि पिट्स इंडिया एक्ट आया था, क्योंकि कभी-कभी डायरेक्ट सवाल पूछ लेता, पूछ लिया जाता है कि पिट्स इंडिया एक्ट में कब आया था। दूसरा ये पूछ सकते हैं कि गवर्नर जनरल की परिषद में जो सदस्य थे उनकी संख्या कितनी हो गई, या ऐसा भी आ सकता है कि किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की जो परिषद है, यानी गवर्नर जनरल को जो प्रांतों में काम करना है उसके लिए जो सहायक लोग हैं उनकी संख्या चार से तीन कर दी है। तो ये दो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो पेपर के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये था हमारा पिट्स इंडिया एक्ट। अब आगे बढ़ते हैं, एक छोटा सा अमेंडमेंट देख लेते हैं, छोटा सा अधिनियम था एक। यहाँ पे आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है। चलो शुरू करते हैं। सत्रह सौ छियासी का अधिनियम। अब सत्रह सौ छियासी के अधिनियम की महत्वपूर्ण चीज़ें जानने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि इस टाइम बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था। वो था लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में आपने जाना होगा, ये भारतीय सिविल सेवा के जनक भी है, स्थायी बंदोबस्त में भी इन्हीं का नाम आता है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जब सत्रह सौ छियासी में गवर्नर जनरल बनने वाले थे तो उन्होंने दो शर्तें रखी कि मैं तभी इस पद को धारण करूँगा अगर आप मेरी दो शर्तें मानेंगे। तो इनकी जो दो शर्तें थी उन्हीं शर्तों को माना गया और उन शर्तों को मानने के कारण इसको सत्रह सौ छियासी का अधिनियम कहते हैं। तो वो दो शर्तें कौन-कौन सी देखते हैं। पहला है, सॉरी, गवर्नर जनरल की विशेष परिस्थितियों में अपने परिषद के निर्णय को निरस्त कर अपने निर्णय लागू करने का अधिकार प्रदान किया गया था। इस लाइन का मतलब है कि जो गवर्नर जनरल की एक परिषद बनाई गई थी जिसमें चार में से अब तीन लोग हो गए हैं, तो वो जो कुछ निर्णय होंगे, हो सकता है वो गवर्नर जनरल को नहीं लग रहे ठीक, तो गवर्नर जनरल कुछ निर्णयों को निरस्त कर सकता है, मतलब उस पर यह अधिकार हो सकता है कि वो उन निर्णय निर्णयों को न माने। तो यानी कि गवर्नर जनरल को कैसी पावर दी गई? वीटो पावर, वीटो पावर दी गई। दूसरा है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कहा कि मुझे प्रधान सेनापति की शक्ति प्रदान की जाए, यानी कि कमांडर इन चीफ बनाया जाए, यानी कि मैं संपूर्ण सेना का सर्वोच्च प्रधान होऊँगा। तो तो ये दोनों नियम या शर्तें मानी गई और तब लॉर्ड कॉर्नवालिस क्या बने हैं? गवर्नर जनरल बने हैं। ठीक है, अब अगला अधिनियम देखते हैं।